ये अडानी की वेबसाइट देख रहे हो? इस पे मैं आपको दिखाता हूँ एरपोर्ट की पार्किंग फीस जैपुर में एक घंटे गाड़ी पार्क करने के लग रहे हैं 500 रुपए ये चार्जेज है इतने हैं जितने में जैपुर से दिल्ली का जनरल ट्रेंट टिकेट आजाता है इस महेंगी पार्किंग के पीछे है एक जैन्विन रीजन गेस करो 2014 से 2022 के बीच में इंडिया में कितने एरपोर्ट बने हैं? आंसर है 75 और 2025 तक 220 एरपोर्ट बनाने का प्लान है जिसके लिए नैशनल इंफ्रस्ट्रक्टर पाइपलाइन में अलोट किये गए है 98,000 क्रोर ओफ केपेक्स अब खर्चा इतना हो रहा है तो कमाएंगे कैसे? समझने के लिए देखिये ये रेवेन्यू नंबर जो है GMR इंफ्रा किये जो चलाती है 6 एरपोर्ट फिनेंशियल यर 2022 में 46 करोर का रेवेन्यू जो बढ़कर हो गया है 7,000 करोर इसमें से ज्यादातर हिस्सा आता है नॉन एरोनॉटिकल रेवेन्यू से मतलब पार्किंग स्पेस, रीटेल स्पेस, एड़र्टाइजमेंट वगयरा अब एरोनॉटिकल रेवेन्यू जो एरलाइन से एरपोर्ट को मिलता है वो तो एक सर्टेन लिमिट तक ही जा सकता है लेकिन कंज्यूमर का नॉन एरो खर्चा है एरपोर्ट के कंट्रोल में जिसमें से लगवग 20% तो केवल पार्किंग से आता है जहां एक गरीब 1500 के पेट्रोल में पूरा हफता काट लेता है वहीं अमीर 1500 में बस गाड़ी पार्क करके हवाई जाज में और जाता है